इंसान कितना भी चाह ले उसको जीते जीना कद्र और कब्र कभी नहीं मिल सकता। फिर क्यों चिंता करते हैं दूसरों की कि दूसरे हमारे बारे में क्या सोचते हैं। आप लाख अच्छाई भी कर लेंगे ना, कोई आपके बारे में अच्छा कभी जिंदगी में नहीं सोच सकता। तो पहले ये भ्रम अपने अंदर से निकालो और लाइफ में जो भी करना है वो आप करो, ठीक है। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के घंटे को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। ये क्लास कब चलता है? सुबह में साढ़े चार बजे डेली चलता है। आप सभी को दस से ग्यारह मिनट के अंदर मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाता करवाता हूं, जिससे आप करंट अफेयर से कम से कम अपडेट रहे पर डे। और इसका पूरा पीडीएफ आपको टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा या फिर हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। और एक बात, किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट आप दे सकते हैं हमारे एप्लीकेशन जो है success key ninety eight को डाउनलोड करने के बाद, जो आपको गूगल के प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, ठीक है। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आप अपने फोन के ऊपर किसी भी एग्जाम का प्रैक्टिस सीट दे सकते हो, रेलवे हो, एस एस सी हो या बैंक हो। हर एग्जाम से पहले आपको कम से कम बीस से पच्चीस सेट दिया जाएगा ताकि आप जज कर पाओ कि आप उस एग्जाम से पहले कितना स्कोर कर पा रहे, उस एग्जाम में क्या क्या गलती हो पा रहा है, ताकि एग्जाम से पहले आप अपना गलती सुधार पाओ। अगर वहां से तीन सौ उनचास वाला पैकेज अगर बाई करते हैं तो एक साल का वैलिडिटी आपको मिलेगा। और आज कवर करेंगे हम सभी छह मई के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। शाम को छह बजे आप सभी का क्लास कौन सा प्रतिशत का पांचवा पार्ट आने वाला है, और पांचवा नहीं शायद चौथा पार्ट है, और पांचवा पार्ट है। बाकी के चार पार्ट आपको हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो देखते हैं पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। पहला क्वेश्चन है हमारे सामने, स्वतंत्रता सेनानी जिनका नाम क्या है, हेमा भराली। आप फोटो में जिनको देख पा रहे हैं ना, यही है आपका हेमा भराली भराली। अच्छा भैया, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि यह इनको पद्मश्री अवार्ड से भी नवाजा गया है और इनका हाल ही में निधन हो गया है। आपको यह बताना है यह किस राज्य से संबंधित थी, तो यह जो है आसाम की रहने वाली थी, ऑप्शन नंबर आपका बी, ठीक है। तो अगर बात करूं आसाम के मुख्यमंत्री का तो नाम क्या है, सर्बानंद सोनोवाल, राज्यपाल जगदीश मुखी और कैपिटल तो वो आप सभी को पता है दिसपुर। अगला प्रश्न हमारे सामने, और यह क्वेश्चन काफी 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 इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है मैं पहले आपको बताता हूं। जापान सरकार के द्वारा मजबूत भारत जापान के संबंध को बढ़ावा देने के लिए जो जापान का सबसे बड़ा पुरस्कार है ना, जिसका नाम क्या है, ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन, यह पुरस्कार मनमोहन सिंह जी को भी दिया गया है, याद रखिएगा। इस बार इस पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है आपको उनका नाम बताना है। तो यह अवार्ड दिया गया है आपका डॉक्टर थंगम थंगजम धाबली सिंह को, डॉक्टर थंगजम धबली सिंह जी को यह अवार्ड दिया गया, जो जापान का सबसे बड़ा पुरस्कार है। याद रखिएगा, आप फोटो में भी देख पा रहे होंगे, ठीक है, यही है वो डॉक्टर साहब जिनको अवार्ड दिया गया है। याद रखिएगा, क्वेश्चन ये वाला एग्जाम में तो बनेगा, मतलब बनेगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। सुबह में साढ़े चार बजे दस से बारह मिनट के अंदर ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको रोज करवा देता हूं, ताकि करंट अफेयर में कम से कम आप लोग अच्छे स्कोर कर पाओ। यहां पर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अलबामा की एक छोटी बच्ची है, यानी बोल सकते हो किशोरी बच्ची है, जिन्होंने एक नाम रखा है। किसका नाम रखा है भैया, तो आगे पढ़िए, जिसने नासा के अग्रणी मंगल ग्रह हेलीकॉप्टर का नाम जो है इंजेनिटी रखा है, ठीक है, जो ग्रह पर जाने वाला पहला विमान होगा। यह नाम किसके द्वारा रखा गया है, उनका नाम क्या है, तो उनका नाम है आपका बेनिजा रूपानी, ऑप्शन नंबर आपका बी, ठीक है। और एक बात, यहां पर जो फोटो में आपको दिखाई दे रही है यही है आपकी वनीजा रूपानी, और वो जो हेलीकॉप्टर है ना जिसका नाम रखा गया है आपका इंजेनिटी, वो यही हेलीकॉप्टर है, ठीक है, जो मंगल जो ग्रह पर जाने वाला पहला विमान होगा, ठीक है, जो नासा के द्वारा लॉन्च किया जाएगा, ये भी याद रखना। अगला प्रश्न हमारे सामने है और ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारे सामने, एक पुस्तक है, पुस्तक का नाम क्या है हमारे सामने, तो पुस्तक का नाम है the room where it happened a White House memoir. अब इस क्वेश्चन को थोड़ा समझिएगा, इस पुस्तक के लेखक है कौन, तो मैं पहले आपको क्लियर कर दूं भैया ये फोटो क्यों लगाए हैं, तो फोटो के पीछे भी एक राज्य है। जो यह किताब लिखा गया है ना, वो लिखा गया आपका जॉन बोल्टन के द्वारा। ऑप्शन नंबर क्या, ऑप्शन नंबर आपका सी, ठीक है, जॉन बोल्टन के द्वारा। तो भैया फोटो में डोनाल्ड ट्रंप क्यों चिल्ला रहे? देखो ये जो किताब लॉन्च किया गया है, पहले आप ये समझो जॉन बोल्टन है कौन जिन्होंने ये किताब लिखा है। पहले ये सुरक्षा सलाहकार रह चुके हैं डोनाल्ड ट्रंप का, ठीक है, इनको डोनाल्ड ट्रंप ने हटा दिया था, ठीक है। उसके बाद इन्होंने ये पुस्तक लॉन्च की है। पुस्तक का नाम क्या है? The room where it happened a White House memoir, ठीक है। अब डोनाल्ड ट्रंप को लग रहा है कि बहुत कुछ जानकारी या कुछ राज इस पुस्तक में जो है वो बताया गया है पूर्व सुरक्षा सलाहकार जो जॉन बोल्टन के द्वारा लिखा गया है। तो क्या कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप, वो इस किताब को बैन करने के ऊपर जो है वो जोर दे रहे हैं कि इस किताब को बैन किया जाए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आप पूरा क्लियर हो गए होंगे। अच्छा, एक क्वेश्चन और बनता है, अभी भैया वर्तमान में डोनाल्ड ट्रंप का सुरक्षा सलाहकार कौन है? तो उनका नाम भी मैंने लिख दिया आप सभी को, क्या है? रॉबर्ट सी ओब्रायन। यह भी नाम याद रखिएगा, अभी वर्तमान में यही सुरक्षा सलाहकार है आपके डोनाल्ड ट्रंप के। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है कि किस राज्य ने मनरेगा के तहत अकुशल श्रमिकों को रोजगार प्रदान करने वाला राज्य की सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? यानी मनरेगा के तहत जॉब देने के मामले में टॉप पर कौन सा राज्य रहा है इस लॉकडाउन या बोल सकते हो लास्ट फाइनेंशियल ईयर में, तो वो राज्य है आपका छत्तीसगढ़, ऑप्शन नंबर आपका डी। और पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है, आप सभी को कमेंट कर कर यह बताना है कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री का नाम क्या है, छत्तीसगढ़ के राज्यपाल का नाम क्या है और छत्तीसगढ़ का राजधानी क्या है। ये तीन चीज आपको छत्तीसगढ़ के बारे में कमेंट कर कर बताना है। ठीक है, यह आपका आज का पहला प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है ये क्वेश्चन, देखो जितने भी क्वेश्चन करवा, और हां एक दो जन कमेंट्स कर रहा था कि भैया आपके करंट अफेयर का जो वीडियो है वो कई और चैनल पर भी अपलोड होता है, तो पता नहीं यार मैं उतना नोटिस भी नहीं करता हूं कहां पर अपलोड होता है कहां पर नहीं। बोलता है कि भैया आप, आप आपका थंबनेल चेंज कर करना, वहां पर आवाज आप ही का पूरा कंटेंट आपका रहता है, तो मैं ज्यादा फोकस भी नहीं करता हूं। सोचो यार जो कर रहा है कर रहा है, अच्छा ही है ना, कम से कम बढ़ावा मिला, लोगों को जानकारी कम से कम अपडेट मिल रहा है, तो छोड़ दो, कोई बात नहीं है। यहां पर क्या बोल रहा है, अंतरराष्ट्रीय फसल अनुसंधान संस्थान, ठीक है, के महानिदेशक के रूप में किसे किसने कार्यभार संभाला है? International crop of research institutes के डी जी यानी डायरेक्टर जनरल किसे बनाया गया है? और उनका नाम है जैकलिन ह्यूज, ऑप्शन नंबर आपका बी। यही है आपके जैकलिन ह्यूज जिनको महानिदेशक बनाया गया है अंतरराष्ट्रीय फसल अनुसंधान संस्थान का। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है डिजिटल भुगतान एप्लीकेशन। आप सभी को पता है ना, बहुत जन के फोन में तो ऑलरेडी इंस्टॉल होगा। अगर आप पेमेंट वगैरह करते हो तो पेटीएम एप्लीकेशन से, गूगल पे से, फोन पे से। उसी तरह क्वेश्चन क्या बोल रहा है, डिजिटल भुगतान एप्लीकेशन गूगल पे के सलाहकार के रूप में किसे पूर्व बैंकर को नामित किया गया है? वो पूर्व बैंकर रह चुकी हैं जिनको गूगल पे का गूगल पे का सलाहकार बना दिया गया, उनका नाम बताना है। महिला जो दिखाई दे रही है ना आपको फोटो में, कौन है बताओ? शिखा शर्मा, बहुत पॉपुलर नेम, बहुत बड़ा नाम बैंकर के क्षेत्र में, बैंकिंग के क्षेत्र में। कौन है ये भैया? ये शिखा शर्मा को बनाया गया है आपका adviser digital payment Google Pay का, यानी सलाहकार। यह जो है ना एक्सिस एक्सिस बैंक के पूर्व सी ई ओ और एम डी रह चुकी है, याद रखिएगा। शिखा शर्मा जो है, जो एक्सिस बैंक है ना, उसकी पूर्व एम डी और सी ई ओ रह चुकी है।
Question clear? अच्छा, एक क्वेश्चन और याद रखिएगा, अभी वर्तमान में प्रेजेंट में भैया एक्सिस बैंक का सी ई ओ कौन है? तो अमिताभ चौधरी। मैंने क्या बोला? अमिताभ चौधरी जो है वो अभी वर्तमान में एक्सिस बैंक का सी ई ओ है। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, दिल्ली के पुलिस कमिश्नर यानी दिल्ली सरकार, दिल्ली के पुलिस के द्वारा यानी दिल्ली के पुलिस कमिश्नर ने कौन सी पहल शुरू की है ताकि प्रतिरक्षा को बढ़ावा के उपाय को सुनिश्चित कर, करने करके फ्रंट लाइन कोविड योद्धाओं के स्वास्थ्य को बनाया बनाया रखा जा सके। यहां पर समझिएगा मैं आपको क्या बता रहा हूं। एक पहल शुरू की गई है दिल्ली पुलिस कमिश्नर के द्वारा। अच्छा, दिल्ली के पुलिस कमिश्नर कौन है? एस एन श्रीवास्तव। ठीक है। अच्छा, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, दिल्ली के उपराज्यपाल, क्योंकि दिल्ली क्या है, पूर्व राज्य नहीं है, केंद्र शासित प्रदेश है, तो दिल्ली में क्या होता है, दिल्ली में जो है उपराज्यपाल होता है, वो कौन है? अनिल बैजाल है। अनिल बैजाल दिल्ली के उपराज्यपाल है। अब दिल्ली के पुलिस कमिश्नर एस एन श्रीवास्तव के द्वारा एक पहल शुरू की गई है जिसका नाम क्या है? आयु रक्षा, ऑप्शन नंबर सी। इसके अंदर क्या होगा, जितने भी फ्रंट लाइन फ्रंट लाइन योद्धा है, जो भी फ्रंट लाइन यानी जो भी नर्स है, डॉक्टर है, जो भी काम कर रहे हैं कोविड नाइनटीन को, या आप बोल सकते हो पुलिस है, जो आज के डेट में लड़ाई कर रहे हैं, लोगों को जागरूक कर रहे हैं, उनके लिए एक पहल शुरू किया गया है। उस पहल का नाम है आयु रक्षा। इसके अंदर ना लोगों को, उन लोगों को जो फ्रंट लाइन योद्धा है, कोविड से लड़ रहे हैं, लोगों की रक्षा कर रहे हैं, उनको हर एक जानकारी, उनको यह भी बताया जाएगा कि अपना इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग कैसे किया जाए, क्योंकि आप देख रहे हैं ये सब भी बहुत ज्यादा संक्रमित हो रहे हैं लोगों को बचाने के चक्कर में, तो इनको भी बचाना बहुत जरूरी है। अगर ये नहीं बचे तो लोग कैसे बचेंगे? ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, ब्राजील में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नामित किया गया है? Who has been named as a India new ambassador to Brazil? और उनका नाम क्या है? सुरेश के रेड्डी, ऑप्शन नंबर आपका सी। जो फोटो में दिखाई दे रहे यही है आपके सुरेश के रेड्डी, जिनको नया राजदूत बना दिया गया है भारत की तरफ से ब्राजील के लिए। और ब्राजील का राजधानी क्या है? ब्राजीला। और वहां पर मुद्रा क्या इस्तेमाल करते हैं? Brazilian real. और वहां के राष्ट्रपति का नाम क्या है? जेर बोल्सोनारो। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, एशिया और ओशियानिया क्षेत्र से फेड कप हॉट अवार्ड। यहां पर समझिएगा, पहला बात तो आपको यह याद रखना है जो फेड कप है वो किस खेल से जुड़ा हुआ है। तो फेड कप जो है वो टेनिस से जुड़ा हुआ है। तो फेड कप हॉट अवार्ड के लिए नामित होने वाली पहली भारतीय कौन बन गई है? तो उनका नाम है सानिया मिर्जा। अब आप बोलेंगे भैया शादी होकर तो पाकिस्तान की हो गई, नहीं, अभी भी इनका जो देश है, जो नेशनलिज्म है वो आपका इंडिया का ही है। तो पहली महिला कौन बन गई है जिनको नॉमिनेटेड नामित किया गया है फेड कप हार्ट अवार्ड के लिए? तो उनका नाम क्या है? सानिया मिर्जा, ऑप्शन नंबर आपका बी। तो ये थे आपकी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर छह मई का। इसका पूरा का पूरा पीडीएफ वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। छह बजे लाजवाब क्लास के साथ दोबारा मिलूंगा और उम्मीद कर रहे हैं आप सभी को क्लास बहुत पसंद आ रहा होगा, सभी क्लास, ठीक है। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ ना अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।